सस्रिकाल जी नमस्कार जी कोकेन मंजी स्टाइल में आज आपका फिर से स्वागत है आज हम आपको सबकी पसंद की पापड़ी चाट बनाना बताएंगे हम एक बाउल लेंगे बाउल में डालेंगे एक टोरी मिदा जो की 100 ग्राम है अब हम डालेंगे एक चताई चमच नमक और दो चमच ओयल डालके इसको हम मिक्स कर लेंगे और अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालके इसको अच्छे से गुंद लेंगे इसको बहुत जादा हमने गुंदना नहीं गुंदने से पूरी काटा हो जाता है हमने बनाने पापड़ी, पापड़ी के लिए हमको आटा उतना ही गुंदना है जितना की आटा आपस में जुड़ जाए ये देखें मैंने आटे को ज़्यादा गुंदा नहीं, ये देखें हमारा आटा बिल्कुल बंद चुका है आए इस साटे से अब हम अपनी पापड़ीयां बेलते हैं अब हम छोटी-छोटी बॉल बना लेंगे और पतली-पतली पापड़ीयां बील लेंगे ये देखें हमारी 24 पापड़ीयां बन गए हैं 100 ग्रम मेद्दे से करीब 24-25 पापड़ीयां बन जाते हैं अब हम एक कड़ाई लेंगी, उसमें ओयल डालेंगी, ओयल गरम होने पे हम इसमें थोड़ी-थोड़ी करके पापड़ियं तल लेंगे. अब हम लेंगे देही, देही को अच्छा से फैंटेंगे, और इसमें हम डालेंगे दो चमच चीनी, मैंने ब्राउन शुगर लिया, आप कोई भी चीनी ले सकते हैं, देही में चीनी से मीठा पना जाता है, जो पापड़ी चाड़ पे बहुत अच्छा फ्लेवर देता है. आईए, अब हम पापड़ी चाड़ त्यार करते हैं, सबसे पहले हम प्लेट में पापड़ी लगाएंगे, उस पापड़ी हम तोड़ के लगाएंगे, जे देखिया हमारी पापड़ी कितनी करारी बनी है. अब इसमें हम डालेंगे उबले हुए आलू, उबले हुए काले चरने, अच्छे से सप्रेट कर देंगे, इस से चाड़ का फ्लेवर और भी बढ़ जाता है. अब हम इस पे डालेंगे, हमारा त्यार किया गया हुआ मिठा दहीं. चटनी के बेना चाट का स्वादद हो रहा है, इसलिए हम डालेंगे थोड़ी सी पदीने की चटनी और थोड़ी सी इमली की चटनी. ये चटनी कैसे बनानी है, आप मेरी पराणी वीडियो में देख सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है. अब इस पे हम डालेंगे थोड़ा सा नमक, मिर्च, जीरा और चाट मसाला, अब इसके उपर हम डालेंगे थोड़ी सी नमकीन, ये देखिया हमारी चाट खाने के लिए बिल्कुल तियार हो गई है, अगर हमारी जे वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसको लाइक करिए, जारा से जारा शेयर कीजिए और कमेंट करके बताएए कि आपको और कौन-कौन सी रेस्पी चाहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बैल आइकन दबाना न भूलें ताकि हमारी जो आने वड़ी वीडियो से आपके पास पहले आएं सब्सक्राइब कि आपके बाई